दोस्तों, अगर आप stock market में नए हैं तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन तो ज़रूर आता होगा कि IPO क्या होता है। और आपने कई स्टोरीज भी सुनी होगी कि किसी व्यक्ति ने 1980 में इंफोसिस या एमआरएफ के IPO में पैसा लगा के छोड़ दिया और आज वो करोड़पति है। तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल TradeNvest पर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IPO के बारे में। So without wasting any time let's start this video. तो दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि इंडिया में रोज़ नई नई कंपनीज बनती है और न जाने कितनी कंपनीज बैंकरप्ट होकर बंद हो जाती है, पर वो सारी कंपनीज के शेयर share market पर ट्रेड नहीं होते हैं। और हम ये तो जानते हैं कि share market में कंपनीज के शेयर्स का लेन देन होता है, लेकिन ये शेयर्स मार्केट में आते कैसे हैं? तो दोस्तों, इसका जवाब है IPO यानी कि initial public offering. New companies पैसा जुटाने के लिए अपने शेयर्स को पब्लिक में सेल करती है और इसी प्रोसेस को हम initial public offering यानी कि IPO कहते हैं। IPO लाने के मेन रीजंस होते हैं business expansion, new products launch, अपने पुराने लोन्स चुकाने के लिए एटसेट्रा। तो दोस्तों, जब भी कोई कंपनी IPO लाना चाहती है तो उस केस में कंपनी को एक डिटेल्ड डॉक्यूमेंट बनाना होता है जिसको हम डीआरएचपी कहते हैं। इस डॉक्यूमेंट में कंपनी के बारे में सारी डिटेल्स होती है, लाइक पिछले क्वार्टर्स का प्रॉफिट लॉस, कंपनी के सारे ऑपरेशंस, कंपनी के एग्जिस्टिंग लोन्स, अगर कंपनी लॉस मेकिंग है तो क्या वो कभी प्रॉफिट अचीव कर पाएगी या नहीं, ये सभी उस डॉक्यूमेंट में मेंशन होता है। ये डॉक्यूमेंट कंपनी सेबी को प्रोवाइड करती है और फिर ये आम इन्वेस्टर्स तक पहुंचता है। सेबी इन एप्लीकेशंस को रिव्यू करके IPO लाने के लिए रेगुलेटरी अप्रूवल देता है। किसी भी कंपनी के IPO लाने के लिए इन्वेस्टमेंट बैंक का बहुत ही बड़ा योगदान होता है। इन्वेस्टमेंट बैंक का काम होता है कंपनी का वैल्यूएशन प्रिपेयर करना और कंपनी को IPO से रिलेटेड कंसल्टेशन प्रोवाइड करना। उसके बाद IPO को पब्लिकली ओपन कर दिया जाता है इन्वेस्ट करने के लिए। ये पीरियड तीन से दस दिन का होता है, इसी को हम इशू पीरियड भी कहते हैं। आइए इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो मान लीजिए कि एक कंपनी एक्स वाई जी का वैल्यूएशन है थाउजेंड करोड़, वो कंपनी अपने वैल्यूएशन को दस करोड़ शेयर में डिवाइड करती है तो उस केस में कंपनी के एक शेयर का प्राइस बनेगा हंड्रेड रुपीज़। आईपीओज में शेयर्स लॉट्स में अलॉट होते हैं। एक लॉट का वैल्यू मैक्सिमम फिफ्टीन थाउजेंड होता है। सो हमारी कंपनी के एक लॉट में 150 शेयर्स आएंगे। एज ए रिटेल इन्वेस्टर जब आप IPO में अप्लाई करते हैं तो आप मिनिमम पंद्रह हज़ार से मैक्सिमम दो लाख तक अप्लाई कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। और अगर IPO ओवर सब्सक्राइब होता है तो उस केस में ज़रूरी नहीं है कि आपको शेयर अलॉट हो, क्योंकि अगर कंपनी मान लेते हैं थाउजेंड शेयर्स IPO में बेचना चाहती है लेकिन थाउज़ेंड लोग उन शेयर्स को खरीदना चाहते हैं तो उस केस में थाउज़ेंड मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टीन यानी कि फिफ्टीन थाउज़ेंड शेयर्स की डिमांड होगी। बट शेयर्स अवेलेबल है ओनली थाउज़ेंड। इस केस को हम ओवर सब्सक्रिप्शन ऑफ़ IPO कहते हैं और इस केस में शेयर्स को लॉटरी के माध्यम से अलॉट किया जाता है। अगर आपने IPO में 10 लॉट के लिए अप्लाई किया है तो हो सकता है कि आपको एक लॉट ही मिले या हो भी सकता है कि आपको एक भी लॉट ना मिले। लेकिन अगर IPO अंडर सब्सक्राइब रहता है तो आपको IPO में शेयर्स मिलने की पूरी गारंटी रहती है, क्योंकि उस केस में कंपनी जितने शेयर्स सेल करना चाहती है उतने कंपनी को एप्लीकेशंस नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों यही था IPO के बारे में सारी डिटेल्स। अगर आपको कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।